आज के इस वीडियो में बच्चों आप लोग सीखने वाले हो फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया, और ये फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया जो हम बताने वाले हैं वो हेलो एरीन से। हेलो एरीन का मतलब है एक आपके पास बेंजीन रिंग, ज़्यादा मैं समय नहीं लूंगा, बिल्कुल रिएक्शन समझाने का मतलब ये है कि आपसे रिएक्शन आना चाहिए। हेलो एरीन को बच्चों यदि हम कहें तो एक बेंजीन रिंग के साथ कोई हेलोजन परमाणु जोड़ दें तो ये हेलो एरीन कहलाता है। यदि मैं इसको किसी एल्किल हैलाइड से क्रिया करा दूं, जैसे मैं ले लेता हूं C H three C L, तो ये जो एल्किल हैलाइड होता है ये क्रिया करता है हेलो एरीन से। अच्छा, किसके उपस्थिति में होता है ये जो क्रिया? तो हमेशा जब भी फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया की बात आ जाए बच्चों तो आप हमेशा निर्जल A L C L three लेंगे। जब भी फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया की बात आ जाए तो आप निर्जल A L C L three लेंगे। अब आपको समस्या ये हो गया कि सर यहां पर हमारा हेलो एरीन है, अब फिनाल से भी तो ऐसा बन सकता है, बिल्कुल बनता है, लेकिन फिलहाल अभी आप इसको इतना सीखो। यदि मैं आपसे कह दूं यहां पर टू का मल्टीप्लाई कर दूं, टू का मल्टीप्लाई यहां कर दूं तो बनेगा क्या? तो देखो जरा क्या बनेगा। कुछ तो अर्थो पोजीशन पर, अर्थो पोजीशन पर जुड़ता है और कुछ पैरा पोजीशन पर। जैसे मान लीजिए क्लोरीन है, इसका अर्थो पोजीशन सी एच थ्री, और बच्चों एक पैरा पोजीशन पे भी जुड़ता है। पैरा पोजीशन कहाँ कहलाता है? तो ये आपका क्लोरीन है, इसका पैरा पोजीशन यहां पर, तो अर्थोक्लोरोटालुइन कहलाया, ये पैराक्लोरोटालुइन है। साथ में बच्चों यहां से जो Cl है कहां जाएंगे भाई, इसका दो Cl तो चलो ठीक है, लेकिन यहां का दो Cl कहां जाएगा? तो जहां भी सी एच थ्री जुड़ा होगा, जैसे यहां पे सी एच थ्री जुड़ा होगा वहां से एक H निकला होगा, तो वही H जो है Cl को पकड़ के टू एच सी एल। अब कहोगे सर एक H यहां से निकला होगा, अरे जब पैरा पोजीशन पे जुड़ा होगा वहां से भी तो H निकला होगा, तब पर भी तो वहां पर सी एच थ्री जुड़ा, तो H निकलकर Cl से क्रिया करके बच्चों HCl बना लिया। फिलहाल अभी ये फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया मैंने करा दिया हेलो एरीन का। जब भी फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया आ जाए तो ध्यान रखना निर्जल A L C L three आपको लेना ही लेना है। कहीं भी बात करें बच्चों, जब भी फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया की बात आएगी तो निर्जल A L C L three आपको लेना ही लेना है, इसी के उपस्थिति में क्रिया होती है। अब आपके मन में एक संशय जरूर आएगा कि सर यदि फ्रीडल, फ्रीडल, फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया आ गया तो हमें कौन सा लगाना है। हमेशा क्वेश्चन में ध्यान ये रखना है कि इसके साथ साथ और जो अन्य क्वेश्चन है वो किस चैप्टर के हैं, हेलो एरीन हेलो एल्केन के हैं या आप फिनाल चैप्टर से है। यदि आपका वो other question halo arene halo alkane का अथवा में कोई ना कोई क्वेश्चन तो रहेगा ही, आपको समझ में आ ही जाएगा, उस अकॉर्डिंग से आपको फिर वो अभिक्रिया को करना है। यदि हेलो एल्केन हेलो एरीन का तो आपको फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया ये कर देना है, और यदि भैया फिनाल का है तो फिर आपको करना क्या पड़ेगा, जैसे हमने आपसे कहा कि क्लोरीन जुड़ा है, उसके जगह आपको फिनाल बनाना है तो ओ एच जोड़ना होगा। ये ओ एच जोड़ दिया और एल्किली एल्किल हैलाइड है, मतलब एल्काइलीकरण ये कहलाता है बच्चों, और वही निर्जल A L C L three के उपस्थिति में पोजीशन वही रहेगा, यहाँ पे क्लोरीन है, यहाँ पे आपका ओ एच जुड़ जाएगा, बाकी पोजीशन अर्थो पे जुड़ा। अब इस बार हम पोजीशन चेंज करेंगे तो ठीक है, ठीक है, गड़बड़ हो गया भैया, ये OH यहाँ पर होना चाहिए, है ना, OH यहाँ पर होना चाहिए, तो यहाँ पे आपका जुड़ेगा सी एच थ्री और ये सी एच थ्री हो जाएगा, ठीक है। बाकी वही हमारा H C L two H C L बाहर हो जाएगा। बैलेंसिंग कराने के लिए टू का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। ये हमारा फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया हो गया। मतलब हमने क्या कहा, क्लोरीन की जगह आप OH जोड़ दो, क्या क्लोरीन की जगह OH जोड़ दो, तो ये फिनॉल का फ्रीडल-क्राफ्ट कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रीडल-क्राफ्ट अभिक्रिया आप लोग समझ गए होंगे। उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करके शेयर करें। टेलीग्राम Shiv Coaching Classes के नाम से टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा। टेलीग्राम ज्वाइन करने से यहाँ का जो हम, अ, वीडियोज आपको दे रहे हैं वहां पर आपको सोल्यूशन का पीडीएफ मिल जाएगा।